हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में maintenance पर एक निर्णय मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों maintenance एक ऐसी चीज है ना कि हर एक व्यक्ति उससे बचना चाहता है। यदि वो कैपेबल है तब भी बचना चाहता है और कैपेबल नहीं है तब भी बचना चाहता है। अब इसके लिए दोस्तों जो पुरुष है वो कोशिश करता है कि अपनी अर्निंग को कम से कम दिखाए ताकि जो maintenance है वो कम से कम बंधे, और जो स्त्री होती है वो ये चाहती है कि पति की अर्निंग को ज्यादा से ज्यादा दिखाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा maintenance बंधे। तो इसी बात का झगड़ा चलता है कि maintenance कितना बंधेगा। आज के समय ये तो सिनेरियो रह ही नहीं गया कि maintenance नहीं बंधेगा। बहुत ही रेयर मामले होते हैं जहां पर maintenance नहीं बनता है, वरना पूरी तरह से लड़ाई इस बात की होती है कि maintenance कितना बंधेगा। अब दोस्तों जो मामला मैं आपको बताने वाला हूं ये आप में से बहुत सारे लोगों के साथ है। कुछ लोगों के मेरे पास ऐसी क्वेरीज भी आई हैं कि सर अगर हम ऐसा कर लें तो, तो ऐसे बहुत सारे लोग आप में से होंगे। तो पूरा मामला, पूरा निर्णय आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें ताकि फ्यूचर में जब भी मैं इस प्रकार की वीडियोज आप लोगों के लिए लेके आऊं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मामले को समझते हैं। दोनों पक्ष का 1997 तक साथ में पति पत्नी के रूप में इंदौर में रहे। बाद में जो पति था वो महाराष्ट्र चला गया और साथ ही वो maintenance के लिए कुछ ना कुछ अपनी पत्नी को देता रहा, लेकिन 2008 से उसने maintenance की राशि पूरी तरह से देनी बंद कर दी। इसके बाद पत्नी ने अपने पति को नोटिस भेजा। नोटिस मिलने पर वो दो दिन के लिए वापस इंदौर आया, दो दिन रहा और फिर आर्थिक स्थिति सही नहीं है का बहाना बनाकर फिर चला गया। अब परेशान होकर के 2016 में पत्नी ने maintenance का केस फाइल किया। अब जो पति था, पति ने कोर्ट में उसको अपनी पत्नी मानने से इनकार कर दिया और वो शादी से ही मुकर गया। उसने कहा कि इसको मैंने अपने साथ रखा हुआ था अपनी बहन मान करके, ये मेरी पत्नी नहीं है, इसको बहन के नाते मैंने अपने साथ में रखा हुआ था और मैं maintenance के लिए कुछ पैसा दे रहा था। लेकिन दोस्तों जो झूठ होता है ना वो पकड़ा ही जाता है कहीं ना कहीं से। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि जो सही तथ्य हैं वही आप कोर्ट के अंदर लेकर के आए। इस मामले में भी ऐसा ही हुआ। बाद में पत्नी के हाथों में राशन कार्ड लग गया और राशन कार्ड में पति की फोटो लगी थी और एज ए हस्बैंड उसका नाम लिखा हुआ था और एज ए वाइफ उसकी पत्नी का नाम लिखा हुआ था। प्रूफ हो गया कि भाई ये इसकी पत्नी है। और साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा जहां पर दोनों लोग बहुत लंबे समय से एक साथ रह रहे हैं, विवाह को साबित करने के लिए किसी कठोर प्रमाण की जरूरत नहीं है। और यह सब देखते हुए कोर्ट ने उसका झूठ भी पकड़ा और चार हजार रुपए पर मंथ उस पर maintenance भी बांध दिया और साथ ही बोला भैया इसकी लिटिगेशन का खर्चा यानी कोर्ट में जो इसका खर्चा हुआ है वो भी आप दीजिए। तो बात यही है सारी, अगर आप शादी से मुकर जाते हैं ये सॉल्यूशन नहीं है, बड़ा मुश्किल है। अगर आप शादी से मुकरते हैं कहीं ना कहीं से साबित हो ही जाएगा कि आप मैरिड हो। तो मेरे हिसाब से इस तरह की चीजें नहीं करनी चाहिए या हैंकी पैंकी चीजें करके हम आगे के लिए भी अपने रास्ते बंद कर लेते हैं। और दोस्तों आप लोगों की हेल्प के लिए इस मामले का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरे मामले को पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.